हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Ak Alltech में। तो गाड़ी का पिकअप वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो गया और एमआई लाइट भी जल गया है। गैस टैंकर है, गैस टैंकर आए मेरे यहाँ। अब देखिए इसको fuse box inline mini connect करने के लिए अभी लैपटॉप तो कनेक्ट नहीं करेंगे, इनलाइन मिनी से चेक कर लेते हैं क्या दिक्कत है। लेफ़्ट साइड आइएगा, फ्यूज बॉक्स खोलिएगा, उसके बगल में ही इनलाइन मिनी लगता है। इनलाइन मिनी लगा करके मोबाइल से कनेक्ट करते हैं। फिर इसमें फॉल्ट कोड देखते हैं कि फॉल्ट कोड क्या आया मेरे गाड़ी में। टान वगैरह खिंचाई हुई चाहे जिल बिल्कुल बंद हो गया और एम आई लाइट जल गया। देखिए स्कैनर कनेक्ट हो गया। अब इसमें जो कोड आया है सत्ताईस इकहत्तर पैंतीस तिरासी बयालीस उनचालीस। यूरिया भी ढंग से नहीं खा रहा है और सत्ताईस इकहत्तर पैंतीस तिरासी आया हुआ।
सेंसर के पास और करंट वगैरह चेक कर।
ये नोक सेंसर है, देखिए फिटिंग नया करके आया है, फिर भी उल्टा लगा दिया है। ऐसा ऐसा मिस्त्री है। इसको खोलेंगे, सत्ताईस इकहत्तर और पैंतीस तिरासी इसे एक्टिव हो गया। देखें करंट का दिक्कत है कि सेंसर का दिक्कत है। ये देखिए ये अंदर रहता है, यहाँ से इसको पुश कीजिएगा बाहर आ जाएगा। देखिए बाहर आ गया। मल्टीमीटर है, वोल्टेज पे सेट कर दीजिए।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। एक दो तीन चार, ये देखिए चार नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, एक नंबर। चार नंबर कभी भी ग्राउंड का होता है, इसमें ग्राउंड लगा दिए। और एक नंबर पे आएगा चौबीस वोल्ट का सप्लाई, पच्चीस वोल्ट कुछ आ रहा है, ठीक है। इस पे आना चाहिए दो वोल्ट, इस पे आना चाहिए तीन वोल्ट कुछ, ठीक है। करंट सप्लाई सही है। चाबी ऑफ करके ओम चेक करेंगे। भैया चाबी बंद कीजिए तो।
आगे तो करंट वाला सिस्टम आप समझ लिए, इसका ओम चेक करेंगे। अब ओम कैसे चेक करते हैं, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी में पहले सेट कर दीजिए। और ओम चेक करने के लिए सबसे पहले चाबी आपको ऑफ़ कराना पड़ेगा। और जो एक दो वोल्ट का करंट आता है और एक तीन वोल्ट का, वो दोनों तार उसमें लगा दीजिए। साठ ओम, बासठ ओम, तिरसठ ओम मिलना चाहिए। साठ ओम से प्लस मिले भी तब पर भी कोई दिक्कत नहीं। ओम नहीं आ रहा है तो आपका टी आर वगैरह चेक करना पड़ेगा। ओम नहीं बताएगा तो सत्ताईस इकहत्तर भी इनएक्टिव नहीं होगा। ओम आना चाहिए। ओम ओम का अलग से अगर आप लोग को वीडियो चाहिए तो वो दे देंगे हम। ओम ऐसे चेक, ओम चेक करने का प्रोसेस तो बिल्कुल आप लोग समझ गए हैं। तो जो जो गाड़ी में लगा हुआ है न्यू सेंसर लगा के उसको तो बिल्कुल लगा हुआ है। तो जैसे गाड़ी से निकाला होता है ना, जैसे किसी भी सत्ताईस इकहत्तर, सत्ताईस बहत्तर, अठारह सतासी, तो नया वाला लगा हुआ है सत्ताईस बहत्तर तिहत्तर वाला हम लाए हैं। और जो गाड़ी में लगा है वो सत्ताईस इकहत्तर है। तो उसका कपलर इसमें डाल करके देख लेते हैं कि कोड मेरा इनएक्टिव सत्ताईस इकहत्तर गया कि नहीं। तो सबसे पहले इनलाइन मिनी तो मेरा कनेक्ट है, अब देख लेते हैं सत्ताईस इकहत्तर इनएक्टिव हुआ कि नहीं। देखिए सत्ताईस इकहत्तर इनएक्टिव हो गया, पैंतीस तिरासी जो है नोक सेंसर हीटर का है, वो गाड़ी चलेगा, टेम्परेचर जाएगा, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा। नोक सेंसर ख़राब है इसका, और बिल्कुल आप लोग तो समझ गए सिस्टम क्या है।